Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि वो कौन से pregnancy Test होते हैं जो हम घर में, जो हमारे घर में चीज़ें अवेलेबल होती हैं उनसे हम अपना pregnancy Test कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से हम जान सकते हैं कि हम प्रेग्नेंट हैं या हम प्रेग्नेंट नहीं हैं। हर औरत को ये जानने की उत्सुकता रहती है जब उसका पीरियड मिस हो जाता है और वो जानना चाहती है कि ये पीरियड किस वजह से मिस हुआ है, क्या वो प्रेग्नेंट है या नहीं है। बहुत सारी औरतें हेजिटेट करती हैं डॉक्टर के पास जाने में कि उनको नहीं जाना रहता है, बहुत सारे रीज़न रहते हैं, तो वो अपने घर में पहले अपना pregnancy कंफर्म करना चाहती हैं, उसके बाद वो डॉक्टर के पास जाना चाहती हैं। तो अगर आप भी उनमें से एक हैं और अपना घर में pregnancy Test करना चाहती हैं तो ये जो मेथड आपको मैं बताऊंगी इस वीडियो में, वो मेथड आपके लिए बहुत ही यूज़फुल हो सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि हमें घर में pregnancy Test करना कैसे है। हमें जो मॉर्निंग की सबसे पहली यूरिन रहती है, जैसे हम रात में सोते हैं और सुबह सबसे पहले जो मॉर्निंग में यूरिन करने जाते हैं तो वो यूरिन आपको लेना है। मॉर्निंग का सबसे पहला यूरिन हमें इसलिए लेना होता है क्योंकि उसमें एक हार्मोन होता है एच सी जी, जिसका हमारी pregnancy में बहुत बड़ा रोल होता है। जब हमारा बेबी अंदर हल्का सा जो बेबी बनता है, छोटा सा बिल्कुल, उसमें बेबी के साथ साथ एक प्लेसेंटा बनता है और प्लेसेंटा से ही ये हार्मोन निकलता है एच सी जी। तो सबसे पहले यही हार्मोन निकलता है अगर आपने कंसीव किया हुआ है, और यही हार्मोन हमें pregnancy हमारा कंफर्म करता है। मॉर्निंग की फर्स्ट यूरिन में इस हार्मोन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, इसीलिए हमें मॉर्निंग का सबसे पहला यूरिन ही लेना चाहिए pregnancy Test करने के लिए, तभी हमारा pregnancy Test जो है वो अच्छा हो पाएगा और हमें पता चल पाएगा कि हम प्रेग्नेंट हैं या नहीं हैं। यहाँ पे टेस्ट करते टाइम आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको जो जार यूज़ करना है, जो प्लास्टिक का ग्लास होता है, जो डिस्पोजेबल ग्लास होते हैं, उन्हीं में आपको अपना pregnancy Test करना है। ना कांच का ग्लास होना चाहिए, ना स्टील का ग्लास होना चाहिए, तभी आपका एक्यूरेट आएगा। तो सबसे पहले हम करते हैं bleach pregnancy test. Bleach pregnancy test को करने के लिए हमें थोड़ा सा ब्लीच चाहिए होगा जो अमोनिया फ्री हो, जो हम घर में जनरली यूज़ करते हैं, तो वो वाला ब्लीच चाहिए होगा। एक कंटेनर में आपकी सुबह की मॉर्निंग की जो यूरिन होती है वो चाहिए होगी। उसमें आप अगर थोड़ा सा ब्लीच डालती हैं और ब्लीच में कुछ रिएक्शन आता है, जैसे कुछ बुलबुले से कुछ झाग सा ऐसा बन जाता है, तो आप समझ सकती हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं। अगर ये झाग नहीं बनते हैं, ब्लीच में कोई भी रिएक्शन नहीं होता है, तो आप समझ सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। जो हमारा एच सी जी हार्मोन होता है वो ब्लीच के साथ मिलके केमिकल रिएक्शन करता है, जिसकी वजह से बबल्स बनते हैं, जिसकी वजह से झाग बनते हैं और वहाँ पे हमारी pregnancy कंफर्म हो जाती है। नेक्स्ट जो pregnancy Test हम कर सकते हैं वो होता है बेकिंग सोडा से। बेकिंग सोडा का भी सेम प्रोसेस है, आपको थोड़ा सा यूरिन लेना है मॉर्निंग का, उसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालना है, कुछ टाइम के लिए, लगभग पाँच मिनट के लिए आपको वेट करना है। अगर बेकिंग सोडा में बबल्स बनते हैं, झाग बनते हैं, तब आप समझ सकती हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं, और कोई भी अगर रिएक्शन नहीं होता है तो आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। नेक्स्ट हम करते हैं pregnancy Test vinegar से, जो हमारे घर में सिरका पाया जाता है उससे।
आपको थोड़ा सा सिरका लेना है और थोड़ा सा आपका यूरिन लेना है, उसमें आपको सिरका को मिलाना है। यहाँ पे आप देखेंगे कि सिरका अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो सिरका का कलर जो होगा यूरिन के साथ मिलके वो चेंज हो जाएगा। अगर आपका यूरिन का कलर चेंज हो जाता है सिरके के साथ में, तब आप समझ सकती हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं। और सिरके का कलर नहीं चेंज होता है यूरिन के साथ में, सेम कलर में रहता है, तो आप समझ सकती हैं कि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। नेक्स्ट pregnancy Test करेंगे हम साबुन के साथ में। जो हमारा नहाने वाला साबुन रहता है उस साबुन को लेंगे, एक बाउल में लेंगे, एक बाउल में हम अपना यूरिन लेंगे, उसमें हम थोड़ा सा सोप मिलाएंगे यूरिन में। अगर सोप थोड़ा सा मिल्की हो जाता है, थोड़ा सा क्रीमी हो जाता है, सोप अगर हमारे यूरिन में घुल जाता है तो आप समझ सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं। अगर सोप का यूरिन के साथ में कोई भी रिएक्शन नहीं होता है, कलर चेंज नहीं होता है, सोप नहीं घुलता है, तो आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। नेक्स्ट जो हम pregnancy Test करेंगे वो हम करेंगे टूथपेस्ट के साथ में। टूथपेस्ट का आपको जो यहाँ पे चाहिए होगा वो एकदम वाइट चाहिए होगा, कोई और कलर का अगर आप टूथपेस्ट यूज़ करते हैं तो वो काम नहीं करेगा, एक्यूरेट रिजल्ट नहीं देगा। तो यहाँ पे आपको लेना है डिस्पोजेबल जो प्लास्टिक के कंटेनर, और उसमें एक में यूरिन लेना है, एक में टूथपेस्ट लेना है। यूरिन को टूथपेस्ट के साथ मिलाना है। अगर टूथपेस्ट अच्छे से घुल जाता है यूरिन में तो आप समझ सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं। टूथपेस्ट नहीं घुलता है, कोई भी रिएक्शन नहीं होता है, तो आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। नेक्स्ट pregnancy Test हम करेंगे sugar के साथ। जो हमारे घर में खाने वाली चीनी रहती है उससे भी आप pregnancy Test कर सकते हैं। आपको थोड़ा सा sugar लेना है, थोड़ा सा आपको लगभग एक चम्मच का sugar चाहिए होगा, थोड़ा सा आपको यूरिन लेना है, एक चम्मच sugar को आपको यूरिन में मिलाना है। अगर आपकी sugar अच्छे से घुल जाती है यूरिन में तब आप समझ सकती हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं, और sugar अगर नहीं घुलती है यूरिन में तो आप समझ सकती हैं कि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। बहुत ही ईजी है ये जानना। नेक्स्ट pregnancy Test हम करेंगे salt के साथ। जो खाने वाला नमक रहता है उसको हम थोड़ा सा अपनी यूरिन लेंगे मॉर्निंग की, उसमें मिलाएंगे। अगर salt यहाँ पे अच्छे से यूरिन में घुल जाता है तो आप समझ सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं। और अगर salt नहीं घुलता है यूरिन में, कोई भी बबल्स वगैरह नहीं बनते हैं, कलर चेंज नहीं होता है, तो आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। नेक्स्ट जो हम pregnancy Test करेंगे वो करेंगे वाइन के साथ। वाइन के साथ pregnancy Test जो होता है वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होता है, लगभग 98 99 पॉइंट एक्यूरेट होता है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वाइन लेना है, उसमें आपको अपनी यूरिन को मिलाना है। अगर उसमें झाग बनते हैं, बुलबुले बनते हैं, रिएक्शन होता है तो आप प्रेग्नेंट हैं, और कोई भी रिएक्शन नहीं होता है तो आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। तो ये कुछ pregnancy Test हैं जो आप अपने घर में ट्राई कर सकती हैं ये जानने के लिए कि आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं हैं। यहाँ पे ये जो होममेड टेस्ट होते हैं ये बहुत ज़्यादा एक्यूरेट नहीं होते हैं। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, जैसे कि क्वांटिटी डिपेंड करती है कि हम कितना क्वांटिटी में यूरिन ले रहे हैं, कितना क्वांटिटी में कंटेंट ले रहे हैं, कोई भी salt sugar ले रहे हैं, तो उस क्वांटिटी पे भी ये एक्यूरेसी डिपेंड करती है। तो बहुत ज़्यादा रिलायबल नहीं होना है आपको। एक बार आपको pregnancy Test किससे या फिर डॉक्टर के पास जाके ज़रूर से चेक करवा लेना है। इसी के बाद आपको अपनी pregnancy कंफर्म करनी चाहिए। I hope कि VIDEO आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। VIDEO यूज़फुल रहे तो VIDEO को लाइक ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल को subscribe. Thank you, thank you so much for watching. Thank you.